अगर मैं बात करूं एक मोटिवेशनल कोट के बारे में जिससे कि मैं खुद बहुत ज्यादा पर्सनली इंस्पायर्ड रहता हूं, तो वो होगा कि भाई कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं हो सकता, कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं हो सकता, एक बार तबीयत से पत्थर तो उछाल के देखो यार। ये जो पूरा कोट है ना, ये आपकी पूरे क्लैट की जर्नी को इनकैप्सुलेट करता है कि आप किस तरीके से इस एग्जाम को एकदम डिस्ट्रॉय कर सकते हो in the time that you have. चाहे आप बात करो कि आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो लेकिन आपको फील हो रहा है कि यार अब ये तैयारी मुझसे हो नहीं रही है, या मैं जो तैयारी कर रहा हूँ इसके अंदर एफर्ट्स मैं डाल रहा हूँ पर रिजल्ट मुझे नहीं मिल रहा है, मॉक्स में नंबर नहीं अच्छे आ रहे, पढ़ाई नहीं हो पा रही है, या फिर आपने मान लो तैयारी अभी तक शुरू ही नहीं करी है because आप डरे हुए हो कि यार अभी मैं तैयारी शुरू करूंगा, इतना सारा कुछ है पढ़ने के लिए, कैसे पढ़ाई होगी, कैसे मैं करूंगा, क्या होगा, और बाकी लोग क्या सोचेंगे उनको जब पता चलेगा कि मेरे इतने कम नंबर आए। ये जितनी चीजें हैं ना, इन सबका इलाज इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने जा रहा हूं, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और उसके साथ प्लीज यहां इस वीडियो के कमेंट्स में नीचे लिखिए कि sir I am with you, लिखिए ताकि मुझे खुद भी कॉन्फिडेंस रहे कि ये जो videos हैं ये आप लोगों को हेल्प कर रही हैं, इंस्पायर कर रही हैं इस एग्जाम की प्रिपरेशन को अच्छे से करने में, और साथ ही में आपकी भी मुझे एक बाइंडिंग रेजोल्यूट विल पावर दिखाई देनी चाहिए कि आप लोग अपनी पढ़ाई को लेकर प्रतिबद्ध हो, आप लोग चाहते हो इस एग्जाम को निकालना, तो प्लीज नीचे कमेंट में लिखो और इस वीडियो को शेयर भी जरूर करो उन लोगों को जिन लोगों की मोटिवेशन की जरूरत है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और सबसे पहले बात करते हैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। देखिए भाई, आप ये जो एग्जाम दे रहे हो, आपकी मोटिवेशन क्या है एग्जाम देने के पीछे, वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है ये डिसाइड करने में कि आप कितना ज्यादा इंस्पायर्ड रहोगे अपनी तैयारी करने को। आप में से कई लोग कहोगे कि सर हमको पीएसयू का ना वो जॉब निकालनी है, आप में से कई लोग कहेंगे कि सर हम लोग को एलएलएम निकालना है इसलिए हम ये एग्जाम दे रहे हैं। कई लोग आप में से कहोगे कि यार हमको ना जैग एंट्री का सर वो करना है, एसएससी में जाना है इसलिए हम कर रहे हैं। मैं आपसे कहूंगा कि भाई जितने रीजंस है ना, ये रीजंस मैटर नहीं करते। मैटर क्या करता है? मैटर करता है आप और आपके घर वाले, बस आपके पापा, आपकी मम्मी, आपके कोई ऐसे दोस्त या टीचर जिन्होंने आपकी हेल्प करी हो और आप खुद। बाकी दुनिया क्या बोलती है कि भाई तू इतना बड़ा गधा है, तेरे से पढ़ाई नहीं हो पाती, या तुमने पांच साल एलएलबी कर ली उसके बाद भी तुम घर पे ही बैठे हो, तुम्हारे हाथ में जॉब नहीं है, लास्ट सेमेस्टर आने को है, दिक्कत में बहुत हो, जुडिशरी का एग्जाम दे रहे थे नहीं निकल रहा था, ये सब चीजें कुछ मैटर नहीं करती। जिस दिन आप ये एग्जाम निकालोगे ना, और जिस दिन वो रिजल्ट आप हाथ में अपने लेके अपने घर वालों को बताओगे कि भाई मेरा अच्छे कॉलेज में हो गया या मेरी इतनी अच्छी रैंक आ गई कि मुझे पीएससी को इंटरव्यू के लिए कॉल आ सकती है, उनकी खुशी का सोचना, अपनी खुशी का सोचना, वो क्या होगी? दुनिया क्या बोलती है, लोग क्या बोलते हैं, उससे क्या फर्क पड़ता है? बिकॉज लोगों का काम क्या है, लोगों का काम है बोलना। अब जैसे मैं एक सिंपल से एग्जांपल देता हूँ, हमारे देश में जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी हैं मोदी जी, भाई वो कोई भी काम करते हैं, ठीक है, उनको गरियाने वाले पचास लोग हैं, इन्होंने ये नहीं सही करा, उन्होंने वो नहीं सही करा, ऐसा हुआ वैसा हुआ, लेकिन कभी भी आपने उनको देखा हो कि वो एक भी शब्द बोलते हैं कि भैया हमको इस चीज से प्रॉब्लम हो रही है, ये इसने ऐसे कैसे बोल दिया, ये वो, he focuses upon his work. और यही सेम चीज जितने भी ऐसे लोग हैं जो कि कुछ बढ़िया काम कर रहे हैं अपने जीवन में, सबकी यहाँ पे ये क्वालिटी है कि भाई वो लोग कंप्लेन नहीं करते, वो लोग काम पे ध्यान देते हैं। बिकॉज देखो दुनिया ऐसी ही है, शिट हैपेंस। आपने एग्जाम की तैयारी देर से शुरू करी या फिर एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हो और अब लग रहा है कि एग्जाम की तैयारी नहीं हो पाएगी, तो भाई इसमें प्रॉब्लम किसकी है? प्रॉब्लम आपकी है। दुनिया इसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, आपके पेरेंट्स इसके रिस्पॉन्सिबल नहीं है, दोस्त रिस्पॉन्सिबल नहीं है, आप रिस्पॉन्सिबल हो। रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। आप अगर पढ़ाई करोगे, आप अगर मेहनत करोगे तो भाई आप ही को तो प्रसन्नता होगी, आपके घर वालों को प्रसन्नता ना होगी। सिंपल सी बात है। तो भाई अपने लाइफ की अथॉरिटी अपने हाथ में लो, दूसरे को मत दे के रखो कि भाई ये बंदा मेरे पे यकीन रखेगा तो मैं एग्जाम निकालूंगा। नहीं, खुद पे भरोसा रखो। अब मेरी बात सुनो, ठीक है, ये सब बातें होगी मोटिवेशन की, मेरी बात सुनो। आपका जो भी लक्ष्य है एग्जाम देने का, आपका लक्ष्य होगा कि भाई मुझे ये ये पर्टिकुलर चीज निकालनी है, स्कोर आपको पर्टिकुलर चाहिए, उस स्कोर को अपने नजरों में रखो। नजरों में रखने के बाद पहली बात तो ये समझो कि पीएसयू के लिए पहली बार में कोई बंदा क्रैक नहीं करता, टॉप हंड्रेड हर बंदा नहीं लेके आता, ये फैक्ट है, ठीक है। कई लोग एग्जाम देते हैं, कई लोगों की पाँच सौ छह सौ की रैंक आती है, दोबारा उनको पेपर देना पड़ता है, दैट इज अ फैक्ट. लेकिन जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि आपको मेक श्योर करना है कि एटलीस्ट आप एक अटेम्प्ट तो दो। आप 85 नहीं कम से कम 75 तो लेके आओ, एटलीस्ट ये तो पता चले कि भाई आप मेहनत करने के लिए तैयार हो, आप जंग लड़ने के लिए तैयार हो। तैयारी करने में बिकॉज बहुत जज्बा लगता है, तैयारी हवा में नहीं होती है, एज आई सेड लाइफ आसान नहीं होती है, उसके लिए आपको मेहनत करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो बचा हुआ आपके पास टाइम है ना सिक्सटी डेज का, अब चाहे इसमें तैयारी जैसी हो रही हो, जो भी हो रही हो, डजेंट मैटर, अपनी प्रायोरिटी लिस्ट स्टैब्लिश करो और तैयारी को अब अपना फाड़ के रख दो। सोचो ही मत कि क्या हुआ इसके पहले, किसने क्या बोला, मैंने ये गलती करी, मैं ये पढ़ाई नहीं करा, पांच साल मेरे बर्बाद हो गए, ये हो गया वो हो गया, डजेंट मैटर। सिंपल सी बात समझो कि आपके जो कोर सब्जेक्ट्स हैं, core subjects constitution, family, criminal law, आपका कॉन्ट्रैक्ट्स, इंटरनेशनल लॉ, जूरिस्प्रूडेंस और आपका इसके बाद कंपनी लॉ। भाई ये जो आपके सब्जेक्ट्स हैं ना, इनको आप केवल कर लो, इनके फाउंडेशन आप कर लो। मेरी बात आप लिख के ले लो, अगर आपने इसका फाउंडेशन अच्छे से कर लिया ना, आपके 40 से लेके 50 मार्क्स कहीं नहीं जा रहे, विदाउट अ डाउट बता रहा हूँ, कहीं नहीं जाएगा। चाहे पैटर्न आपका कोई भी आ जाए, चाहे बड़े से बड़ा तुर्रम खां भी पेपर बना लेना, तब भी इन सब्जेक्ट्स में से ही वो क्वेश्चन पूछेगा। कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ अगर आपने एक सब्जेक्ट अच्छे से पढ़े हो, 40-50 से कम आपके नंबर इसमें ना आए, ना मेरा आप बदल देना। That is my guarantee to you.
बस आपको फॉलो करना है, अपनी पढ़ाई पे ध्यान देना, it is very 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 important. इस चीज का ध्यान रखिए। अपार्ट फ्रॉम दैट, जब आप ये काम कर रहे हो कि इनको पढ़ाई कर रहे हो, उसके साथ बस एक काम करो, दो चीजें और कर लो यार, दो चीजें और कर लो। एक रिसेंट केसेस जो 2023 के हैं उनको कर लो, और दूसरा जो लैंडमार्क केसेस है 2017 से लेकर 23 तक के, यार प्लीज उनको कर लो, ठीक है। पूरा पूरा नहीं पढ़ पा रहे हो, ऊपर ऊपर से ही पढ़ लो, कोई बात नहीं, लेकिन करो। इंपॉर्टेंट थिंग इज कि आपको पढ़ाई करनी है, भले दिन में दो घंटा पढ़ाई हो रही हो, दस घंटा पढ़ाई हो, डजेंट मैटर, लेकिन जो टाइम बचा है उसका मोस्ट इफेक्टिव यूज आपको टाइम का करना है, बिकॉज उसके बिना लाइफ में कुछ नहीं होने वाला। बिकॉज आपकी जो घटिया लाइफ अभी चल रही है ना, वो चलती रहेगी, वो बंद नहीं होने वाली। The things that you do will define your future. ये एग्जाम निकलता है, ये एक स्टेपिंग स्टोन की तरह होगा और बढ़िया चीजों के लिए लाइफ में। आपको क्या लगता है, एक बंदा अगर एक अच्छी जगह से एलएलएम कर लेता है, उसके बाद क्या उसके कॉन्फिडेंस में बूस्ट नहीं आता? उसको नहीं लगता है कि अगर मैंने एक एग्जाम क्रैक किया तो मैं दूसरा एग्जाम भी क्रैक करने के लिए अपनी मैं ताकत रखता हूँ? ये मोटिवेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अगर इससे पहले आपने कोई भी एग्जाम क्रैक नहीं करा तो आपका क्रैक करना शुरू करो ना। क्यों बैठे हुए हो, क्यों अपने आप को कोस रहे हो तब से? Don't do that. Please make sure कि आप अब से पढ़ाई शुरू करें, मेक श्योर कि आप इस एग्जाम को एकदम किल करें। और आपको जो दो चीजें मैंने बताई ये करिए, और तीसरी चीज कि मॉक पेपर जरूर लगाइएगा, ठीक है। इसके लिए मैं आपको सिंपल सिंपल कहूंगा, ये सारी चीजें जितनी मैंने बताई ये सबका सब मैंने जो मेरा कोर्स है, ठीक है, complete preparation, champions preparation course, उसमें आप ज्वाइन करो, उसमें सारी चीजें मैंने कवर करके पहले से रखी हुई हैं। Along with that mock papers भी आपको मिल जाएंगे, आपको जितने केस लॉज है, समरीज, जितनी चीजें हैं सारी की सारी मिल जाएंगी। और साथ में मैं खुद आपके साथ, जैसे अर्जुन के साथ सारथी थे ना कृष्ण जी, मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा। आप मुझे फोन करिए, आप मुझे मैसेज करिए, मैं आपकी उसके अंदर पूरी हेल्प करूंगा, पूरी मदद करूंगा, कैसे करना है क्या करना है, I will be there for you, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन प्लीज तैयारी करो। अब जो आप लाइफ में पहले हो गया डजेंट मैटर, अब जो आपको करना है वो अब मैटर करता है। And as I said in the start of the video, एक बार तबीयत से पत्थर उछाल के देखो, एक बार इन साठ दिनों को अच्छे से लगा कर देखो, अपनी पढ़ाई अपनी मेहनत पे ध्यान लगा के देखो, मोबाइल फोन फेंक के देखो, दोस्तों की बातों को दूर रख के देखो, और अपने पेरेंट्स की जो आशाएं हैं उनको अपने सर पे रख के देखो, कैसे नहीं लाइफ आपकी सुधर जाएगी, मेरा नाम बदल जाएगा ना सुधरे, ये मेरी गारंटी है आपसे। कमेंट नीचे लिखिए कि सर मैं आपके साथ हूँ, ठीक है। I want that you kill this exam, बढ़िया से सक्सीड करिए। आई विश आपको वीडियो पसंद आया हो, आई विश आपसे इस वीडियो का भला हो, and I wish you the very very best of luck for your future success. Bye.